नमस्कार, स्वागत है आप सभी का स्वरमय टाइम्स में। आपके साथ मैं हूं Srishti Pandey and you are watching trending news. Himachalpradesh के अंदर पिछले 48 घंटों में बारिश के चलते काफ़ी नुकसान हुआ। जानकारी के मुताबिक मंडी में बादल फटने से इक्यावन लोग फंस गए, जिनको एनडीआरएफ की टीम ने सुरक्षित बचा लिया। और साथ ही दूर दराज के इलाकों में भारतीय वायुसेना के हेलीकॉप्टर से खाने पीने का सामान और ज़रूरी दवाएं पहुंचाई जा रही है। उधर बद्दी जिले में बारिश के चलते बालद नदी में उफान आ गया और पुल दो हिस्सों में टूट गया है। मौसम विभाग ने आज के लिए himanchal में बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है और कहा है कि चंबा, कांगड़ा, कुल्लू, मंडी, शिमला, सोलन और सिरमौर के साथ एक दो स्थानों पर तेज बारिश हो सकती है। पर छत्तीसगढ़ में बारिश की गतिविधियों में उतार चढ़ाव बना हुआ है और फिलहाल यही स्थिति रहने की संभावना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज एक दिन के दौरे पर यूरोपीय देश Greece की राजधानी एथेंस पहुंचे, जहां एयरपोर्ट पर विदेश मंत्री जॉर्ज ने उन्हें रिसीव किया। इसके साथ एथेंस के एक होटल के बाहर भारतीय मूल के लोगों ने उनका ढोल नगाड़ों के साथ जोरदार स्वागत किया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 40 साल बाद भारत का कोई प्रधानमंत्री Greece के दौरे पर है। इससे पहले इंदिरा गांधी Greece के दौरे पर गई थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Greece काफी समय से भारत की ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल को खरीदने में दिलचस्पी दिखाता रहा है। ऐसे में pmmodi के दौरे पर Greece को भारत का ब्रह्मास्त्र कहा जाने वाला ब्रह्मोस मिसाइल मिलने पर डील हो सकती है। खबरों में अपडेट रहने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। इसी के साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।